Friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड वर्षा। आज की इस वीडियो में हम यहां पर बात करेंगे थाउजेंड क्वेश्चन सीरीज की, जो कि B.Ed Entrance Exam के लिए इंपॉर्टेंट है। तो स्टार्ट करते हैं। वीडियो आपको पसंद आती है तो लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। आ जाइए आप लोग फिर स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस को। प्लीज़ इसको अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दीजिए जिससे कि उन लोगों को भी हेल्प मिले। देखिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है the whole business is concern, यानी कि जो पूरी बिजनेस एक्टिविटी होती है हमारी पूरी किसके ऊपर बेस्ड होती है? मैन्युफैक्चर और रिटेलर, प्रोड्यूसर से कस्टमर, प्रोड्यूसर से एजेंट या फिर कस्टमर से एजेंट। बताइए एक बिजनेस एक्टिविटी कैसे हमारी रन करेगी या किस पर बेस्ड होती है? देखिए यहाँ पर राइट आंसर की बात करें तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा बी, क्योंकि देखिए प्रोड्यूसर से लेके कस्टमर तक की हमारी लाइन होती है, पूरी एक्टिविटी हमारी इन दोनों के चारों ओर घूमती है। अब बीच में और पर्सन भी आ सकते हैं, जैसे कि होलसेलर आ गया, रिटेलर आ गया या फिर एजेंट आ गया। ठीक है, ये लोग आ गए, लेकिन एक्टिविटी हमारी किससे शुरू हुई? प्रोडक्ट, प्रोड्यूसर से, और ख़त्म कहाँ हुई? कंज्यूमर पर या कस्टमर पे। ठीक है, तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आई होप, आई होप यहाँ पर आपको ये क्वेश्चन पूरा क्लियर हुआ है। कोई भी क्वेश्चन में डाउट हो तो प्लीज़ बता दीजिएगा, हम दोबारा से डिस्कस कर लेंगे। नेक्स्ट है how many partners are there in chemical business, यानी कि केमिकल बिजनेस के अंदर कितने पार्टनर्स होने चाहिए, बताइए क्या हो जाएगा आंसर। राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? सी हो जाएगा टेन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अब इसमें से आपको बताना है कौन सी इंडस्ट्री आपकी एक्सट्रैक्शन इंडस्ट्री है, animal husbandry, fish, pig farming या फिर फॉरेस्ट्री। आंसर क्या हो जाएगा? डी, फॉरेस्ट्री। ठीक है, अब देखिए who propounded the principle of collective bargaining. Collective bargaining का प्रिंसिपल किसने दिया था आपको ये बताना। हिक्स, केन्स, डनलप या नन ऑफ दीज। देखिए कलेक्टिव बार्गेनिंग के प्रिंसिपल की बात करें तो ऑप्शन डी हो जाएगा नन ऑफ दीज, क्योंकि ये दिया था सैमुअल गोम्पर्स ने।
क्या है? सैमुअल गोम्पर्ट्स, ठीक है, इन्होंने दिया था ये सबसे पहले कॉन्सेप्ट। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है who propounded the expectancy theory of motivation. बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरी है expectancy theory of motivation, exam में ये बहुत पूछी जाती है, किसने दी थी? राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी, ये दी थी विक्टर ब्रूम ने, ठीक है। नेक्स्ट है बाय एक्सटेंशन ऑफ मैनेजमेंट, यानी कि जब हम मैनेजमेंट का एक्सटेंशन करते हैं, उसे बढ़ाते हैं, तो इसका क्या मतलब होता है? एवरी पर्सन की अथॉरिटी क्लियरली डिफाइन हो जाती है, एक अच्छे ऑर्गेनाइजेशन को बहुत सारे डिपार्टमेंट्स होने चाहिए, each subordinate must have only officer, केवल एक ऑफिसर मिलेगा उसे, या फिर एक मैनेजर कंट्रोल कर सकता है लिमिटेड नंबर ऑफ एग्जीक्यूटिव्स को। बताइए क्या लगता है आंसर? देखिए यहाँ पे आंसर हो जाएगा डी, जो हम अपने मैनेजमेंट का एक्सटेंशन कर देते हैं, यानी कि हमने उनको डिपार्टमेंट वाइज बना दिया है, ठीक है, जैसे कि sales department, production department, planning department, research and development department, सब चीज़ हमने अलग-अलग बना दी है। तो यहाँ पर क्या होगा, हर मैनेजर के अंदर सिर्फ लिमिटेड नंबर्स होंगे सबॉर्डिनेट के, और वो सिर्फ उन्हीं को एक मैनेज करेगा, उन्हीं को कंट्रोल करके रखेगा, उन्हीं को गाइड करेगा, ठीक है। उसके पास डिफरेंट, अ, डिपार्टमेंट नहीं है, उसके पास सिर्फ पर्टिकुलर एक डिपार्टमेंट है, सिर्फ वो उन्हीं के ऊपर काम करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब एक स्पेशल स्कीम को हम क्या बोलेंगे जो कि स्पेसिफिक सर्कमस्टेंसेस में एग्जीक्यूट करने के लिए बनाई जाती है? देखिए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ए, उसको बोलेंगे प्रोग्राम। प्रोग्राम क्या होता है, एक स्पेसिफिक पर्पस से बनाया जाता है कुछ स्पेशल काम को करने के लिए, ठीक है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है the retiring partner is the third liability. अब जो रिटायरिंग पार्टनर है वो थर्ड लायबिलिटी है, कब तक? थर्ड पार्टी के लिए वो कब तक लायबल होगा? अगर वो कोई भी पब्लिक नोटिस नहीं देता अपना रिटायरमेंट का, या फिर वो अपने ड्यूज पे नहीं करता, बोथ एंड बी, या फिर नाइदर ऑफ द अबव। बताइए एक retiring partner third liability third person के लिए कब तक रहेगा?
देखिए रिटायरिंग पार्टनर, कोई भी पर्सन अगर रिटायर होता है किसी भी फर्म से, पार्टनरशिप फर्म से, तो उसको सबसे पहले एक नोटिस देना होता है कि मैं यहाँ से रिटायर हो रहा हूँ, जिससे कि अगर फ्यूचर में कोई भी फर्म के अंदर लॉस होता है या किसी भी तरह की लाइबिलिटी बनती है तो वो उसके लिए लायबल ना हो, क्योंकि बाहर की पब्लिक को नहीं पता वो लायबल है या नहीं, वो लोग उनके ऊपर, उसके ऊपर भी केस कर सकते हैं कि हमने आपके नाम से इन्वेस्ट किया था या फिर हम आ, हमें नहीं पता आप भी इसके पार्टनर थे या नहीं, आपको एक नोटिस देना चाहिए था। इसलिए ये लाइबिलिटी होती है, वो या तो अपने सारे ड्यूज़ पे कर दे और साथ ही साथ वो एक नोटिस भी वहाँ पर सेंड कर दे, या हम कह सकते हैं नोटिस निकाल दे कि हाँ वो अब यहाँ से रिटायर हो रहा है, ठीक है। तो ऑप्शन बी और ए दोनों ही हमारे यहाँ पर राइट आंसर हो जाएँगे, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, only notice of the dissolution of the firm is sufficient, यानी कि डिसोल्यूशन ऑफ द फर्म का केवल नोटिस जरूर सफिशिएंट है। किस कंडीशन में? अगर लिमिटेड टाइम की पार्टनरशिप है, अगर पार्टनरशिप यहाँ पर लिमिटेड टाइम की नहीं है, इलेक्टिव पार्टनरशिप है, यानी कि एट विल भी हम इसको बोल सकते हैं, ठीक है। इलेक्टिव का मतलब होता है एट विल, यानी कि उसकी इच्छा पर है। On completion of partnership objective, यानी कि उनकी जो पार्टनरशिप है उसके ऑब्जेक्टिव्स कंप्लीट हो गए हैं। बताइए कौन सी कंडीशन में केवल एक नोटिस देकर डिसोल्यूशन हम फर्म का कर सकते हैं या सफिशिएंट है, ठीक है। देखिए अगर आप डिसोल्यूशन ऑफ फर्म कर रहे हैं तो वहाँ पर अगर आप सिर्फ एक नोटिस आपके लिए सफिशिएंट है तो वो पार्टनरशिप हमारी कहलाती है पार्टनरशिप एट विल या पार्टनरशिप एट इलेक्टिव। इसका मतलब होता है कि अगर अपनी विल पर उसको इस्टेब्लिश किया गया है तो वहाँ पर एक नोटिस देकर भी उस फर्म को डिसोल्यूशन कर सकते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what type of group is Punjab National Bank, यानी कि पंजाब नेशनल बैंक जो है वो किस तरह का ग्रुप है? पब्लिक कॉरपोरेशन है, गवर्नमेंट कंपनी है, कलेक्टिव कंपनी है या फिर गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है, बताइए। देखिए पंजाब नेशनल बैंक जो है एक पब्लिक कॉरपोरेशन की तरह काम करता है, ठीक है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। देखिए अब यहाँ पर ये पूछा गया है जो इंडियन रेलवे है वो किस ग्रुप से आता है, पब्लिक कंपनी से, कलेक्टिव कंपनी, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट या फिर नन ऑफ दीज। देखिए इंडियन रेलवे जो है वो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में आता है, इसका एक अलग डिपार्टमेंट है, इसलिए आपने देखा होगा रेलवे बजट अलग से प्रिपेयर किया जाता है। जो हमारा बजट होता है यूनियन बजट, उसमें इसको इंक्लूड नहीं किया जाता, रेलवे का बजट एक अलग से बनता है क्योंकि ये अलग डिपार्टमेंट है गवर्नमेंट का, ठीक है। ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, how many members are there in the cooperative society, यानी कि कोऑपरेटिव सोसाइटी में कितने पर्सन होने चाहिए।
देखिए राइट आंसर हो जाएगा बी दस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what is the civil liability of a company audit, यानी कि एक कंपनी ऑडिट की सिविल लाइबिलिटी क्या है? उसकी नेग्लिजेंस के लिए, फॉल्स स्टेटमेंट देने के लिए, wilful making a false statement या फिर ऑल ऑफ द अबव। देखिए यहाँ पर अगर हम सिर्फ बात करें सिविल लाइबिलिटी की तो ऑप्शन ए हो जाएगा, क्योंकि ये तो उसकी अदर लाइबिलिटी में कंसिडर की जाएंगी। सिविल लाइबिलिटी का पार्ट होता है कि उसने इतनी बड़ी गलती कैसे कर दी जब वो इतने पोस्ट, इतने बड़े पोस्ट पर है और इतना रिस्की काम है, इतना कॉन्फिडेंशियल वाला काम है, सारी चीज़ें इतनी अच्छे से होनी चाहिए, वहाँ पर लापरवाही की कोई जगह नहीं बनती और फिर भी उन्होंने लापरवाही की तो ये एक सिविल लाइबिलिटी बनती है। बाकी तो सब उसकी स्टैट्यूटरी और कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे लाइबिलिटी है, ठीक है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है what is the audit done in modern corporation. Modern corporation में ऑडिट किस तरह की डन की जाती है, यानी कि क्या पर्पस है? सिर्फ बेनिफिट इंक्रीज करने के लिए, लॉस को मिनिमाइज करने के लिए, स्टैट्यूटरी रिक्वायरमेंट के लिए या फिर satisfaction of share holders and members. बताइए। यहाँ पे मॉडर्न कॉरपोरेशन की बात की जा रही है। देखिए सिर्फ स्टैट्यूटरी रिक्वायरमेंट पूरा करना ऑडिट का पर्पस नहीं है। ऑडिट का अब पर्पस हो गया है जो भी उसके शेयर होल्डर्स हैं उनको सेटिस्फाई कर पाए, और सेटिस्फाई तभी कर पाएगी जब वो ट्रू और फेयर पिक्चर शो करेगी, अपनी ऑडिट बिल्कुल अप टू डेट रखेगी, सही तरह से ऑडिट करेगी, ठीक है। तो मॉडर्न कॉरपोरेशन का मेन काम होता है अपने शेयर होल्डर्स को सेटिस्फाई करना, जिससे कि वो फर्दर इन्वेस्टमेंट करें, ठीक है। तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है गवर्नमेंट ऑडिट का क्या मतलब होता है? कोई भी ऑडिट की जाए गवर्नमेंट अपॉइंटेड ऑडिटर के द्वारा या फिर गवर्नमेंट के अकाउंट्स का ऑडिट किया जाए, ऑडिट की जाए अंडर प्रोविजंस या फिर नाइदर ऑफ द अबव। किसको हम बोलेंगे कि ये गवर्नमेंट ऑडिट है? देखिए गवर्नमेंट ऑडिट वो ऑडिट होती है जहाँ पर जो ऑडिटर है वो गवर्नमेंट द्वारा अपॉइंट किया जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, बहुत ही सिंपल है कि रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी?
देखिए डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑन फर्स्ट अप्रैल 1935 में, ठीक है। अब है who sign the Indian currency of rupees one, यानी कि जो इंडियन करेंसी एक रुपये का जो नोट होता है उस पर किसके साइन होते हैं? देखिए ऑप्शन बी हो जाएगा, इस पे फाइनेंस सेक्रेटरी के होते हैं, बाकी जो अदर रिमेनिंग करेंसी है हमारी उस पर गवर्नर के साइन होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है the need for showing contingent liability in the balance sheet arises out of the convention of, बताइए। यानी कि जो हमारी जो बैलेंस शीट है वो सॉरी हाँ बैलेंस शीट है उसमें अगर कोई भी हम कंटिजेंट लायबिलिटी शो करते हैं तो ये हमारा क्या दिखाता है, कंसिस्टेंसी, मटेरियलिटी, डिस्क्लोजर या फिर कंजर्वेटिज्म। बहुत ही सिंपल है ये भी। देखिए ये यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी डिस्क्लोजर। ये हमारे डिस्क्लोजर को शो करता है, यानी कि जो भी चीजें हैं वो यहाँ पर हमने क्या करी है, अच्छे से डिस्क्लोज करी है, ठीक है। नेक्स्ट है the entity concept of accounting is applicable to. अब जो एंटिटी कॉन्सेप्ट है वो हमारा क्या यहाँ पर बताता है, ठीक है, वो हमें यहाँ पर बताना है। एंटिटी कॉन्सेप्ट बताइए, sole proprietorship concern, partnership firm, joint stock company या फिर ऑल ऑफ द अबव, बताइए क्या लगता है इसका आंसर आपको। एंटिटी कॉन्सेप्ट की देखिए यहाँ पर हम बात करें तो जो हमारी एंटिटी कॉन्सेप्ट है वो हमारे यहाँ पर बताती है जॉइंट स्टॉक कंपनी, क्योंकि यहाँ पर बोलता है सेपरेट एंटिटी होती है, ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है realisation concept of accounting does not apply to. अब जो रियलाइजेशन कॉन्सेप्ट है वो हमारा कहाँ पर अप्लाई नहीं होता है, service industry, mining industry, railway transport या फिर लॉन्ग टर्म कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट। किस जगह हमारा सर्विस रियलाइजेशन कॉन्सेप्ट जो है वो अप्लाई नहीं किया जाता है। बहुत ही सिंपल है, जल्दी से आंसर करिए इसका, आपने कहीं ना कहीं तो इसे पढ़ा होगा। देखिए जो रियलाइजेशन प्रिंसिपल ऑफ अकाउंटिंग है ये हमारा कहाँ पे फॉलो नहीं होता, ये हमारा लॉन्ग टर्म जो कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं वो यहाँ पर फॉलो नहीं किया जाता है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन डी जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जो डबल अकाउंट सिस्टम है वो हमारा कहाँ एप्लीकेबल होता है, consumer industries, chemical industries, public enterprises या फिर पब्लिक यूटिलिटी कंसर्न में, कहाँ पर वो फॉलो नहीं किया जाता है।
डबल अकाउंटिंग सिस्टम की बात की जा रही है यहाँ पर, तो अच्छे से आंसर करिएगा। ये जो है हमारा पब्लिक यूटिलिटी कंसर्न पे फॉलो नहीं होता है, ठीक है। तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि इसमें, अ, हमारा जो आम जनता होती है उसके यहाँ पे इन्वेस्ट होता है फंड, तो ये देखने के लिए कि उनका जो फंड है वो यहाँ पे इन्वेस्ट हुआ है, उसका कोई भी मिसयूज ना हो, ये सब का पता लगाने के लिए हम लोग पब्लिक यूटिलिटी कंसर्न में डबल अकाउंट सिस्टम फॉलो करते हैं, ठीक है। यानी कि, अ, यहाँ पर सेफ्टी के पर्पज से ये यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है which of the following is a personal account, investment, commission, outstanding salary या फिर शेयर प्रीमियम। क्या लगता है आपको इसका आंसर, कौन सा इसमें पर्सनल अकाउंट है? ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा सी, आउटस्टैंडिंग सैलरी। देखिए पर्सनल अकाउंट जो होते हैं हमारे तीन पार्ट में डिवाइड होते हैं, एक होते हैं आर्टिफिशियल पर्सन, एक होते हैं रिप्रेजेंटेटिव पर्सन और एक होते हैं नेचुरल पर्सन। तो नेचुरल पर्सन में तो हमारे जैसे कि राम अकाउंट, श्याम अकाउंट ये आ जाते हैं। प्रतिनिधित्व, अ, या रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट होते हैं हमारे, जैसे कि, अ, कोई भी आपने कंपनी का नाम ले लिया, जैसे कि X Y and Z company, ये हमारा क्या हो गया पर्सनल अकाउंट। और जो रिप-, आर्टिफिशियल पर्सनल अकाउंट में हमारे ये आते हैं आउटस्टैंडिंग सैलरी अकाउंट, ठीक है। तो ऑप्शन सी क्या होते हैं, ये किसी पर्सन से रिलेटेड है सैलरी, इसलिए ये आर्टिफिशियल पर्सन है, इसलिए आर्टि-, आउटस्टैंडिंग सैलरी हमारा पर्सनल अकाउंट के अंदर कंसिडर किया जाता है। नेक्स्ट है, Uh, in case of a company, total assets minus outside liabilities is called net working, gross, uh, working capital, deferred liability या फिर नेटवर्थ। अभी आपने ये किया है, मैंने चेंज करके इसलिए क्वेश्चन दिया है, वहाँ पर अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा, समझ में आया होगा, तो अभी तक आपको याद होगा और आप इसका आंसर सही कर पाएंगे। जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। यस, ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा सही है, नेटवर्थ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Direct conf-, uh, confirmation procedure can be applied to debtors only, creditors only, debtors and creditors both या फिर नन ऑफ द अबव। क्या लगता है आपको डायरेक्ट कंफर्मेशन प्रोसीजर जो है वो हमारा कहाँ पे अप्लाई किया जाता है? देखिए डायरेक्ट कंफर्मेशन जो है प्रोसीजर है वो हमारा डेटर्स और क्रेडिटर्स दोनों पे अप्लाई किया जाता है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following is a personal account. Question वही है लेकिन ऑप्शंस अलग हैं। Prepaid salary, drawings account, outstanding rent या फिर ऑल ऑफ द अबव।
बहुत ईजिली आंसर कर सकते हैं। देखिए ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट होगा, ऑल ऑफ द अबव। क्यों? क्योंकि प्रीपेड सैलरी भी पर्सन से रिलेटेड है, ड्राइंग भी किसी पर्सन से रिलेटेड है एंड आउटस्टैंडिंग रेंट भी। ये तीनों एक पर्सन की, अ, बारे में बता रहे हैं, यानी कि ये किस में आएंगे, आर्टिफिशियल पर्सन में, इसलिए ऑप्शन डी यहाँ पे ऑल ऑफ द अबव हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, तो यही थे क्वेश्चंस, आपको सारे क्वेश्चंस क्लियर हैं, कोई भी डाउट हो तो बता दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।